श्री राधे राधे। भक्तों, मनुष्य का शरीर कितनी महिमा रखता है, कितना इसका महत्व है। नरक स्वर्ग अपवर्ग निषेनी, ज्ञान विराग सकल सुख देनी। दुर्लभ मनुष्य शरीर है, लेकिन जिसको प्राप्त है वो उसकी कीमत अधिकतर नहीं समझता। दुर्लभम मानुषम देहम हृदय नाम क्षणभंगुरा। सावधान व्यक्ति इसी मनुष्य शरीर के द्वारा सब कुछ प्राप्त कर सकता है, यहाँ तक कि ईश्वर को भी, जीवन के लक्ष्य को, भगवत प्रेम को, दूसरों का भी कल्याण कर सकता है। और संतों ने यही अपने जीवन में करके दिखाया है। संसार में रहते हुए भी एक उच्च कोटि के सिद्ध पुरुष हो गए। आपने पहले खाकी बाबा का चरित्र श्रवण किया था, तो मैंने आपको बतलाया था कि खाकी बाबा जन्म से विरागी थे। सात वर्ष की अवस्था में केवल एक कौपीन धारण किए हुए अयोध्या के संत के रूप में थे। बाद में श्री हनुमान जी की आज्ञा से उनको पितृ ऋण से ऋण होने के लिए शादी करनी पड़ी और पांच बच्चे भी हुए। इसके बाद भी बहुत उच्च कोटि के सिद्ध पुरुष थे खाकी बाबा और हनुमान जी का अंशावतार थे। इसी तरह से वो आप सुन रहे हैं श्री बाबा नीब करौरी जी महाराज, जिनको हनुमान जी का ही रूप माना जाता था। उनके शरीर का जन्म हुआ था अकबरपुर गांव, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। उस समय मैंने बताया था कि आगरा जिले में, आगरा के निकट में। तो उस समय जब बाबा का जन्म हुआ था तब आगरा जिला था वो, लेकिन बाद में फिरोज फिरोजाबाद एक जिला बन गया। आगरा के ही जिले के एक हिस्से को फिरोजाबाद बना दिया गया। अब वो अकबरपुर फिरोजाबाद जिले में पड़ता है, जहाँ महाराज जी का जन्म हुआ था। और आपने सुना था कि ग्यारह वर्ष की अवस्था में ही विरक्त होकर चले गए थे गुजरात में, किसी संत से वैरागी दीक्षा अर्थात वैष्णव दीक्षा लिए थे। लक्ष्मण दास नाम पड़ा था। बचपन में तो लक्ष्मी नारायण नाम था और दीक्षा के बाद लक्ष्मण दास नाम पड़ा। और उसके बाद फर्रुखाबाद के निकट में नीब करौरी गांव में बारह वर्ष गुफा में रहकर हनुमान जी की उच्च कोट की कठिन साधना की। और वहां से जब चले हैं तो गांव तो छोड़ दिया था, लेकिन नीब करौरी गांव के कारण बाबा नीब करौरी कहलाए।
किंतु एक बात मैं आपको बताऊं भक्तों, आपको आश्चर्य होगा कि जब बाबा वहां रह रहे थे नीब करौरी में, शायद बारह वर्ष पूरा हो चुका होगा उस समय, तो अनेक सिद्धियों से आध्यात्मिक संपन्नता उनको प्राप्त हो चुकी थी। फिर भी उसी के बीच में, अर्थात गांव छोड़ने के, नीब करौरी गांव छोड़ने के पहले बाबा के शरीर के पिता वहां पहुंच गए। जब उनको पता चला कि उनके पुत्र जैसा दिखने वाला एक युवक नीब करौरी गांव में तप कर रहा है, तो वहां पहुंच गए और पहचान लिया कि उनका बेटा है वो तो। तो उन्होंने बेटे को याद दिलाया कि बेटा, बचपन में तुम्हारा विवाह हो गया था, बादाम का वास गांव में जन्मी राम बेटी नामक बालिका से। पिताजी ने कहा कि बेटा तुम संत हो, बहुत सिद्ध हो, ये भी मानता हूँ, हनुमान जी की पूर्ण कृपा तुम्हारे ऊपर है, किंतु जिससे विवाह हुआ था उसके गृहस्थ जीवन का पालन भी करना चाहिए, गृहस्थ का कर्तव्य भी निभाना चाहिए। तो पिता की आज्ञा को मान करके बाबा कुछ दिन तक पत्नी के साथ घर में रहे भी, और पत्नी को पता था कि उसका पति जो है वो सिद्ध पुरुष है। एक दिन पूछा भी था पत्नी ने कि ऐसी कौन सी सिद्धियां हैं उनके पास जिसकी सब लोग बातें करते हैं। तो महाराज जी ने सोचा अब इनको क्या सब सिद्धि बताएं, तो एक छोटा सा चमत्कार तुरंत करके दिखा दिया था। सरसों का बीज अपनी जीभ पर रखा और अचानक ही उसमें से हरी पत्तियां निकल आईं, तो चकित हो गई। बाबा बोले यही समझ लो, इसी प्रकार से अनेकों सिद्धि होती हैं, लेकिन मैं सिद्धियों के नहीं भक्ति के ही रस में रहता हूँ, सिद्धि अपने आप रहती मेरे साथ। इसके बाद तो महाराज जी अर्थात नीब करौरी बाबा की तीन संतानें भी हुई और अनंत आध्यात्मिक साधना की ओर चलते हुए भी कुछ दिन गृहस्थ जीवन का निर्वाह भी किया था। और इसके बाद तो बाबा ने वो घर छोड़ दिया और बोल दिया सारा संसार मेरा घर है और सभी मेरे परिवारी हैं। भक्तों, फिर तो पूरे वसुधैव कुटुंबकम वाली बात आ गई ना, पूरा विश्व उनका अपना परिवार दिखता था। इसलिए केवल अपने घर की चार दीवारी के भीतर नहीं रहे और किसी जात, किसी संप्रदाय, किसी मजहब के बंधन में भी नहीं रहे। सबको अपना मानते थे, पूरी दुनिया को अपना घर मानते थे और पूरी दुनिया के सब जीव जंतु मनुष्य सबको अपने परिवार का मानते थे और सभी के दुख दर्द को बांटते थे और चमत्कारिक शक्ति भगवान ने प्रकार प्रकट की थी उनके अंदर। इसलिए सबके दुखों को दूर करते हुए सबको मार्गदर्शन करना, सबका कल्याण करना, सबको सुख प्रदान करना, सबको भक्ति में लगाना, ये उनका जीवन हो गया था। कुछ दिन घर रहने के बाद जब बाबा चले गए थे घर से, तो अधिकतर हिमालय पर रहे और उत्तराखंड के लोग तो उनको अपना ही मानते थे कि हमारे हैं बाबा, हमारे उत्तराखंड में ही नैनीताल में रहे और कई जगह उत्तराखंड में रहे। तो बाबा उस समय बोलते थे कि मैं वायु की तरह हूँ, मुझे कोई बांध नहीं सकता। ऐसी स्थिति उनकी ऊंची हो चुकी थी, इसलिए बोलते थे, झूठी बात नहीं बोलते थे। वो कहते थे मैं वायु की तरह हूँ, मुझे कोई बांध नहीं सकता, मैं सबका हूँ, मैं किसी एक का नहीं हो सकता। और वास्तविकता थी, बाबा सबके थे। वो कहते थे मैं हर हृदय में रहता हूँ, मैं उन्हें कभी नहीं छोड़ता, सबको अपना मानता हूँ, सबको अपनी कृपा प्रदान करता हूँ। बाबा कहीं भी रहते थे, लेकिन दूर से दूर तक जहाँ जरूरत उनकी होती थी वहाँ की सब बातें उनको बिना किसी के आए सब पता चल जाती थी। और आश्चर्य की बात ये थी कि स्वयं अपने शरीर पर उस व्यक्ति के परिस्थिति को उत्पन्न करना और उसको संभालना भी था उनको। जैसे एक बार महाराज जी रात के दो बजे जोर जोर से सेवकों को डांटने लगे, रात के दो बजे। और रात के भोजन करने के बाद जब भक्त इकट्ठे हुए तो उन्होंने दाल रोटी बनाने का आदेश दिया और खा करके सो गए, दाल रोटी खा के दो बजे रात को। तो अगले दिन खबर आई कि रात दो बजे महाराज जी के एक भक्त चल बसे, ठीक उसी वक्त जब महाराज जी ने दाल रोटी खाई थी।
तो सब संत लोग, भक्त लोग पूछने लगे, बाबा रहस्य क्या है ये तो बताइए। तो भक्तों के बार बार पूछने पर महाराज जी बोले, वो दाल रोटी खाना चाहता था, मैं नहीं चाहता था कि उस भक्त की इस इच्छा के साथ मृत्यु हो, क्योंकि दाल रोटी खाने की इच्छा के साथ मृत्यु होती है तो उसी दाल रोटी के खाने के लिए उसका फिर से जन्म हो जाता। और वो था भक्त, भगवान का भजन करता था, लेकिन दाल रोटी खाने की इच्छा उसकी प्रकट हो गई मृत्यु के समय। तो मैं सोचा कि उसकी वो तृप्ति हो जानी चाहिए, इसलिए मैंने फटाफट दाल रोटी खा लिया और उसका पेट भर गया, तृप्ति हो गई, फिर आराम से शरीर उसने छोड़ दिया, इच्छा से मुक्त होकर के। नीब करोली बाबा कहते थे कि देखो, इस मार्ग में अर्थात भक्ति के मार्ग में इच्छाओं को त्यागना पड़ता है। कि तुम भगवान को देखना चाहते हो तो सब इच्छाओं को मारना पड़ेगा, क्योंकि इच्छाएं मन का खेल होती है। मन में जब भी कोई इच्छा हो तो उसकी पूर्ति मत करो, इच्छा अपने आप चली जाएगी। बाबा कहते थे कि यदि तुम मृत्यु के समय आम खाने की इच्छा करोगे तो अगले जन्म में कीड़े के रूप में जन्म लेना पड़ेगा आम खाने के लिए। और इस मृत्यु के समय अगली सांस लेने की भी इच्छा हुई तो फिर तुम्हारा जन्म जरूर होगा सांस लेने के लिए। नीब करोली बाबा कहते थे ध्यान और योग हर व्यक्ति से नहीं हो पाता है, इसके लिए पात्रता चाहिए, लेकिन हर व्यक्ति भजन कीर्तन कर सकता है। दैनिक पाठ पूजा करना भी अच्छा है और भजन कीर्तन और अच्छा है। ध्यान और योग अच्छा तो है, लेकिन उसके लिए पात्रता चाहिए। सामान्य व्यक्ति के लिए भजन कीर्तन सरल होता है, इसलिए इसमें लग जाना चाहिए। बाबा का मतलब भजन से था नाम जप, नाम जप और नाम कीर्तन, ये सामान्य लोगों के लिए है। उच्च साधना वाले के लिए ध्यान और योग का महत्व ज़्यादा होता है, लेकिन जिनकी प्रकृति अभी उतनी ऊंची नहीं उनके लिए तो नाम जप नाम कीर्तन ही ज़्यादा उपयोगी होता है। बाबा कहते थे कि तुम कुण्डलिनी जागरण के चक्कर में मत पड़ो। कुंडलिनी जागृत करना हर व्यक्ति की पात्रता नहीं होती कुंडलिनी जागृत कर ले, इसलिए सबके लिए इसका उपयोग नहीं है। तुम भक्ति में लग जाओ और भूखों को खाना खिलाने लग जाओ, अर्थात भूखे लोगों को भगवान का प्रसाद भरपेट खिलाने लग जाओ और भक्ति में लग जाओ, तो कुंडलिनी जागृत भले न हो लेकिन उसका फल तुमको मिलने लग जाएगा। नीम करोली बाबा कहते थे कि मेरी ये बात हमेशा याद रखना कि भगवान हमेशा अपने भक्तों की रक्षा करते हैं। हम भूल जाते हैं लेकिन उनको याद रहता है, वो हमको नहीं भूलते हैं। बाबा ने अपनी इस बात को सत्य सिद्ध किया था एक घटना के द्वारा। एक बार बाबा हल्द्वानी से अल्मोड़ा जाते समय जो ड्राइवर था कार का, उससे भीमताल की ओर मुड़ने को कहा कि गाड़ी भीमताल की ओर मोड़। अचानक रास्ता बदलने के बाद भी इतने श्रद्धावान उनके शिष्य सेवक थे कि किसी ने महाराज जी से कुछ नहीं पूछा कि भीमताल की ओर महाराज जी क्यों चल रहे हैं, वहाँ तो कुछ भी नहीं, उधर क्यों चल रहे हैं, ऐसा किसी ने पूछा नहीं और न महाराज जी ने कुछ बताया तब। और भीमताल के निकट जब पहुंच गए तो एक बहुत जर्जर धर्मशाला थी, उसके निकट गए और उस जर्जर धर्मशाला के पास जा करके बाबा ने कहा, इसके अंदर एक दक्षिण भारतीय दंपत्ति हैं। वो धर्मशाला ऐसी थी कोई जाता नहीं था महाराज उसके अंदर। बाबा ने कहा इसके अंदर एक दक्षिण भारतीय दंपत्ति हैं इस धर्मशाला के अंदर। तो सबको आश्चर्य हुआ क्योंकि वो घर इतना खंडित था, खंडहर था, वो धर्मशाला का मकान, धर्मशाला की बिल्डिंग बिल्कुल खंडहर थी, कोई उसमें घुसता ही नहीं था, वर्षों से कोई नहीं जाता था उसमें, न कोई रहता था। तो महाराज जी ने कहा तुम लोग जाओ, अंदर से दरवाजा वो बंद कर रखा है, खटखटाओ, उससे कहो कि मैं बुला रहा हूँ। तो वहाँ ठहरे वृद्ध व्यक्ति ने मना कर दिया उस आदमी को जो बुलाने गया था। वो अंदर से जो बंद कर रखा था वो बोला कि हम किसी बाबा को नहीं जानते। और जब भक्त वो संदेश लेकर बाबा के पास आया और कहा कि वो तो कह रहा हम किसी बाबा को नहीं जानते।
तो बाबा ने जिसको भेजा था वो तो बड़ा निराश होकर आया था। वो कहा बाबा, वो कह रहा है कि हम किसी बाबा को नहीं जानते, वो नहीं आया। तो बाबा ने कहा अच्छा ठीक है बैठ जाओ। ऐसा कह करके महाराज जी थोड़ी देर कुछ बात करने लगे सत्संग की, और फिर एक घंटा जब बीत गया तब महाराज जी भोजन लाने के लिए बोले कि भोजन लाओ। तो एक भक्त ने कहा बाबा भोजन का समय हो गया क्या? महाराज जी ने भक्त से फिर कहा जाओ उसकी पत्नी को बुला के लाओ जो धर्मशाला के अंदर है। धर्मशाला तो नाम था, वो टूटा हुआ खंडहर था वो। तो वो कहने लगा बाबा उसने तो मना कर दिया था। बोले अब मान जाएगा, अब नहीं मना करेगा। और इस बार फिर महाराज जी से मिलने के लिए जब कहा गया वो मान गया। और उनके सामने आते ही महाराज जी उन पर चिल्ला कर बोले, तुम ईश्वर को बदनाम कर रहे हो, क्या है ये? तुम अपने आप को भूख से मारना चाहते हो? क्या मरना इतना आसान है? क्या तुम्हें लगता है ईश्वर अपने भक्तों को इतनी आसानी से मरने देंगे? उस व्यक्ति ने बोलने की कोशिश की लेकिन कुछ बोल नहीं पाया। महाराज वो दोनों जो थे पति पत्नी जो अंदर मरना चाहते थे, खंडहर के अंदर दरवाजा बंद कर लिया था और भूखे प्यासे मरना चाहते थे, तो दोनों की आंखों से आंसू गिरने लगे। और बाबा ने उनको बैठाया। बाबा ने कहा इनको भोजन परसो। तो रोने लगे वो और कहा हम लोग खाएंगे नहीं। ये सुनकर महाराज जी ने उन्हें खाने के लिए कहा और बोले जब ईश्वर तुम्हारे लिए भोजन भेजते हैं और चाहते हैं कि तुम जियो तो तुम भूख से कैसे मर सकते हो? तुम एक भक्त हो भगवान के। तुम अपना कितना समय पूजा और अर्चना में व्यतीत करते हो, कितने दिन से भजन कर रहे हो, तुम ईश्वर को कैसे नहीं समझ पा रहे हो? अभी प्रसाद पाओ, ईश्वर से बाद में लड़ना, पहले भोजन करो। ईश्वर को पूर्णतः समझे बिना उनको बदनाम नहीं करना चाहिए। तो वृद्ध व्यक्ति ने महाराज जी के सामने स्वीकार किया कि उनसे ईश्वर के प्रति आरोप लगाने की मूर्खता हुई है। भगवान को दोष लगाया उसने कि मैं आपका भक्त हूं और आप मेरा ख्याल बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, और मरने को तैयार था वो।
उन ईश्वर को जो अपने भक्तों पर हमेशा कृपा करते हैं, उनको तुम दोष लगाते हो। तो उन्होंने कहा कि ईश्वर ने खुद महाराज जी को उन्हें सबक सिखाने के लिए भेजा है। उन्होंने इस बात को मान लिया कि भगवान ने भेजा है बाबा को, और ये संदेश दिया है कि भक्त कितनी भी मूर्खता कर ले, ईश्वर उनका साथ कभी नहीं छोड़ते हैं। वो महाराज जी के चरणों में गिर गए दोनों और चरणों में बैठ गए। महाराज जी अर्थात नीब करोली बाबा ने कहा, ईश्वर हमेशा अपने भक्तों पर कृपा करते हैं। हम भूल सकते हैं पर वो हमको याद करते रहते हैं, हमको नहीं भूलते। वो वो अपने भक्तों को कभी नहीं भूलते हैं। हमेशा याद रखना इस बात को। महाराज जी ने न केवल उनकी जान बचाई थी बल्कि उनकी आस्था की सुरक्षा भी की थी। उनको भरपेट भोजन कराया दोनों को, पति पत्नी को। बात यह थी भक्तों कि वो व्यक्ति पहले मद्रास में एक समृद्ध व्यापारी था जो इस तरह से पत्नी सहित मरने के लिए अपने को बंद कर लिया था हिमालय के ऊपर। महाराज वो पहले मद्रास में एक समृद्ध व्यापारी था, वो एक धार्मिक व्यक्ति था, रोज पूजा पाठ करता था। जब उनके बच्चे बड़े हो गए तो उन्होंने अपना व्यापार अपने बच्चों को सौंप दिया और अपनी पत्नी के साथ तीर्थ यात्रा में निकल गए। उन्होंने अपने मन में निश्चय किया था कि वह इस यात्रा में किसी भी प्रकार की मदद नहीं लेंगे किसी से। और जब वो अल्मोड़ा पहुंचे तो उनका सामान चोरी हो गया और उनके सारे पैसे चले गए। उन दिनों बैंक की सुविधा आज की तरह से नहीं थी, पैसे सब साथ में लेकर चलते थे। और जब उनके सब पैसे चोरी हो गए, सब सामान चोरी हो गया, तो दोनों उस टूटे घर में एक दिन पहले ही आए थे और दोनों उसको बंद करके अंदर से और ईश्वर को कोसते हुए भूखे पेट अपनी जान देने का निश्चय कर बैठे थे। उन्होंने समझा कि हमारा ख्याल भगवान नहीं करते हैं और हम इतने संकट में अब क्या करेंगे जी कर। महाराज जी से कहा कि आपने हमारे अशिष्ट आचार को नज़रअंदाज किया है और अपनी शरण में लिया है। आपको स्वयं ईश्वर ने भेजा है, आप हमारे लिए भगवान ही हैं बाबा। आपने हमारी जान बचाई, नहीं तो हम दोनों मर जाते हैं अंदर।
महाराज जी ने भक्तों से उनके जाने का इंतजाम करने को कहा और उन्हें कुछ पैसे देने को भी कहा, जिसे वो बाद में स्वेच्छानुसार वापस कर सकते हैं। वापस करना जरूरी नहीं, लेकिन करना चाहें तो कर सकते। महाराज जी ने उन्हें फल, मिठाई और रात के लिए चादर दी और भक्तों से उनका फर्स्ट क्लास का टिकट करवाने को कहा। और ये देखकर उस व्यक्ति ने कहा कि उन्होंने कभी फर्स्ट क्लास में सफ़र नहीं किया है। तो महाराज भक्तों ने उन्हें समझाया कि महाराज जी उन्हें ऐसा करने को कह रहे हैं क्योंकि दोनों कई दिन से सोए नहीं थे, बहुत तकलीफ पाए थे। तो भरे गले से उन्होंने कहा, बाबा साक्षात भगवान ही हैं, नहीं तो कौन जान सकता था कि हमें अंदर दो लोग मर रहे हैं, वो कैसे मेरे पास आ जाते इस तरह से। वो मनुष्य साधारण नहीं हो सकते हैं, वो सब कुछ जानते हैं, मैं उनसे और नहीं लड़ सकता। तो महाराज उस निर्जन में अंदर खंडहर के अंदर बंद होकर दोनों जो मरने वाले पति पत्नी थे, उनको बाबा ने खूब खिलाया पिलाया, पैसा रुपया और फल सब दिया और फर्स्ट क्लास का टिकट मद्रास का कटवा के उनको घर भेजा। और जब महाराज जी ने भक्तों से ये सुना तो उन्होंने कहा, ईश्वर का भक्त है। जो महाराज जी के विषय में वो कह रहे थे ना कि महाराज जी भगवान है, भगवान है, तो ये बात महाराज जी के सामने नहीं कहा था, भक्तों के सामने कहा था। तो भक्तों ने जब ये बात सुनाई बाबा को, तो बाबा बोले वो ईश्वर का भक्त है और पूरे जीवन में उसने ईश्वर की सेवा की है। परेशानी के समय कोई भी हताश हो सकता है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। अब वो टूट चुका था, विश्वास उसका डगमगा गया था, तो मुझे ठाकुर जी ने भेज दिया उसके पास। उसकी रक्षा करनी थी भगवान को, तो भगवान ने मुझे भेज दिया उसके पास। बाबा ने बताया कि वो भक्त है, इसलिए प्रभु ने रक्षा की उसकी। बाबा तो सबके थे ना, इसलिए वो किसी को भी पराया नहीं मानते थे। यहाँ तक कि दूसरे मजहब जो होते हैं hindu धर्म के अलावा, उनको भी आदर से सम्मानित करते थे, प्रेम से। सभी मजहबों को, केवल एक मजहब की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, चाहे इस्लाम हो, चाहे ईसाई हो, चाहे कोई भी हो।
आप इसमें बुरा मत मानना, मैं बहुत उच्च कोटि के महापुरुष की बात सुना रहा हूँ, सामाजिक व्यक्तियों की, सामान्य व्यक्तियों की बात नहीं सुना रहा हूँ। एक बार जब एक भक्त ने महाराज जी से यीशु के बारे में पूछा तो बोले कि जिस वक्त उन्हें सूली पर चढ़ाया गया उस समय भी उनके हृदय में सिर्फ प्रेम का ही भाव था। यीशु को किसी चीज का मोह नहीं था, उन्होंने तो अपना शरीर तक त्याग कर दिया था। और पैशन ऑफ क्राइस्ट पढ़ करके महाराज जी की आंखों में आंसू आ गए थे। ईसा मसीह को इतना मानते थे वो। फिर एकदम खड़े हुए और बोले, बुद्ध ने कहा था कि मन पलक झपकते ही लाखों मील सफर कर सकता है। अब मैं इस विषय में कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि कई लोग कुछ अपना अपना विचार अलग करते हैं। मैं उस विषय में अपनी ओर से कुछ नहीं कहना चाहता। मैं तो neemkarolibaba की बात कर रहा हूँ कि neemkarolibaba बुद्ध भगवान को भी सिर झुका कर बोले कि बुद्ध ने कहा था कि मन पलक झपकते लाखों मील सफर करता है, इसलिए उनको समझना सबके बस की बात नहीं है। एक बार बाबा से भक्तों ने पूछा, बाबा एक दो शब्द में बताइए कि हनुमान जी कौन है। तो बाबा बोले, हनुमान जी कौन है ये पूछते हो, वो राम के प्राण हैं। इसलिए हनुमान जी को कहीं भी पुकारोगे वो हर जगह रहेंगे। हनुमान जी की इतनी भक्ति थी बाबा के अंदर। एक बार तो भक्तों के बीच बैठी हुई एक कन्या ने बाबा की छाती पर श्री सीताराम को प्रत्यक्ष देखा था और बाबा तो हनुमान जी के स्वरूप माने जाते थे। बाबा राम नाम कीर्तन भी करते थे, करवाते थे और मस्ती में बैठ करके राम राम बहुत प्यार से लिखते भी थे। बिल्कुल जैसे हनुमान जी राम जी के भक्त हैं, ऐसे ही राम नाम की भक्ति थी बाबा के अंदर। बाबा कहा करते थे, देखो किसी चीज से आसक्ति मत रखो, अपना काम करते चलो, रुकने की कोई आवश्यकता नहीं है। और आने वाले कल के बारे में कुछ सोचना नहीं, अपने कर्तव्य का पालन करो। प्रा-, प्राकृतिक सुंदरता को देखो, भगवान की बनाई सृष्टि कितनी अद्भुत है। मनुष्य कभी इतनी सुंदर चीजें नहीं बना सकता है, इसलिए सब भगवान बनाए हैं ऐसा समझ करके भगवान की शक्ति को मन से प्रणाम करते रहो।
बाबा बोलते थे, मैं धरती पर केवल भागवत धर्म को बढ़ाने के लिए आया हूँ, अर्थात भक्ति को बढ़ाने के लिए आया हूँ, और मेरा संसार से कोई प्रयोजन नहीं है। भक्तों, बाबा ने तो अपने जीवन में कितनी लीलाएं की, कितनों का दुख दूर किया, कितने को मार्गदर्शन किया, कितनी की समस्याएं सुलझाई, वो अनंत है। आगे मैं फिर आपको सुनाऊंगा। आज महाराज जी को प्रणाम करके ही विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।